यहाँ पर मैंने बनाई है ये club kachori, जो कि Kolkata में बहुत ज़्यादा फेमस है और वहाँ का ये स्ट्रीट फूड है। इसको खाया जाता है आलू की सब्जी के साथ। तो चलिए बिना देर किए हुए फटाफट से इस रेसिपी को बनाते हैं। सबसे पहले मैंने क्या किया कि एक बाउल में उड़द की दाल को भीगने के लिए रखा था चार पाँच घंटे के लिए। ये अच्छे से फूल गई है और इसको धो के रखा था, तो इसको हम डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में। साथ ही साथ इसमें डालूँगी मैं आधा कप खट्टा दही, और मैंने चम्मच से डाला है तो ये दो बड़े चम्मच भर के मैंने डाल दिया है। और इनको कर लेना है एकदम महीन ग्राइंड, एकदम स्मूथ पेस्ट बना के रख लेना है। ये देखिए एकदम स्मूथ दाल पिस गई है। इसको साइड में रखते हैं। अब एक परात में डालूँगी मैं एक कप भर के सूजी। ये जो मैंने कटोरी ली है ना, ये पूरी एक कप वाली कटोरी है, तो इसी से मैंने मेज़रमेंट किया है और एकदम बारीक वाली सूजी ली है। आधा कप इसी कटोरी से मैं मैदा डालूँगी और साथ ही साथ मैं इसमें आधा कप के करीब गेहूँ का आटा डालूँगी। और अब मैं डाल देती हूँ थोड़ी सी अजवाइन, नमक स्वाद के हिसाब से। वैसे कई लोग मिर्च नहीं डालते हैं, पर मैं मिर्च डाल रही हूँ। डालिए थोड़ी सी कलौंजी, दो से तीन चम्मच तेल मोइन के लिए। मोइन अगर परफेक्ट होता है तो जो kachori है ना वो भी खस्ता बनती हैं। अच्छे से मिक्स हो गया है तो इसमें डाल देती हूँ मैं पिसी हुई दाल, और दाल में ही हमें इसको अच्छे से मलना है। दाल की जो क्वांटिटी है ना वो इतनी है कि जो मिक्सचर है ना अच्छे से बाइंड हो जाएगा और बिल्कुल भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए आटा यहाँ पर लग गया है, तो अब मैं इसको रख देती हूँ फूलने के लिए दस मिनट के लिए। तो ये मैंने इसको कर दिया है कवर। दस मिनट हो गए हैं, आटा हमारा अच्छे से फूल गया है। क्योंकि उड़द की दाल थोड़ी मोटी होती है इसलिए इसको थोड़ा फूलने में टाइम लगता है। यहाँ पर अब मैं इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ तोड़ लेती हूँ, और मैंने छोटी छोटी सी लोइयाँ तोड़ी हैं क्योंकि जो club kachori होती है ना वो छोटी ही होती है साइज़ में, इसलिए मैंने छोटी छोटी सी लोइयाँ तोड़ी हैं। और इन लोइयों का मैं छोटी सी पूड़ी बना लेती हूँ। ये देखिए इसी तरीके से मैंने यहाँ पर तीन चार पूड़ी बना ली है। तो चलिए फटाफट से इनको हम तल लेते हैं। तेल हो गया है गरम, एकदम गरम गरम तेल में इनको डालेंगे ना तो एकदम ये फूल के ऊपर आ जाएंगी। ये देखिए थोड़ा तेल उछाल देंगे जिससे ऊपर की तरफ भी अच्छे से ये फूल जाएं। वाह कितने अच्छे से kachori हमारी फूल गई है। तो एक kachori मैं और डाल देती हूँ। ये देखिए दोनों कचौरियाँ यहाँ पर हमारी फूल गई हैं। अब मैं इनको उलटते पलटते हुए अच्छे से तल लेती हूँ। ये हो गई है club kachori बनके तैयार। चलिए सर्व कर लेते हैं। मैंने आलू की सब्जी बना के रखी है। ये डुबकी वाले आलू हैं जो कि भंडारे में मिलते हैं। इसका अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और चलिए अब मैं जा रही हूँ इन कचौरियों को इस आलू की सब्जी के साथ खाने के लिए, क्योंकि ये जो kachori है आलू की सब्जी के साथ ही खाने में अच्छी लगती है। आज का आइडिया दोस्तों अगर आपको थोड़ा बहुत भी पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और आप सब भी अपने घर में इन कचौरियों को ज़रूर ट्राई करना। मिलेंगे आपके साथ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते, बाय बाय।